Hello guys, this is Anil Jangid. हमारा चैनल का नाम है eGuruKool और आज हमारा रीजनिंग का लेक्चर टू है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे वन टू हंड्रेड के स्क्वायर्स, जो कि आप दो चार सेकंडों में निकाल पाओगे। उसके बाद इसी में, इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वन टू हंड्रेड की टेबल्स। जो हमारी पिछली वीडियो थी उसमें मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि आप अल्फ़ाबेट कैसे याद कर सकते हो और अल्फ़ाबेट के एक दूसरे के अपोजिट, जैसे एक अपोजिट जेड होता है, इस तरीके से याद करने के मैंने आपको कुछ टिप्स दिए थे जो आपको रीजनिंग में और आपकी स्पीड बिल्डअप करने में और एक्यूरेसी में काफ़ी आपकी हेल्प करेंगे। ठीक है, रीजनिंग एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपके नंबर नहीं घटने चाहिए और जितना जल्दी हो सके आपको रीजनिंग का पोर्शन अटेम्प्ट करना रहता है ताकि आप पूरा पेपर अच्छे से कर पाओ। ठीक है, आज हम इस दूसरी वीडियो में कुछ फिर से टिप्स सीखेंगे, क्योंकि देखो मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताया था कि आपको थोड़ी से ना टेबल याद करनी चाहिए। जैसे मैंने आपको पहली वीडियो में बोला था कि शायद वन टू ट्वेंटी आपको टेबल आनी चाहिए, तीस तक भी आनी चाहिए, लेकिन अब मैं आपको एक ऐसा तरीका बता दूंगा जिसमें आपको टेबल याद करने की ज़रूरत भी, अगर कोई याद ना भी करना चाहे, वैसे तो याद कर लो तो ज़्यादा बढ़िया है, ना याद करना चाहे तो भी काम हमारा आसानी से हो जाएगा। ठीक है, पहले हम स्क्वायर सीखते हैं, तो हम एक ही तरीका सीखेंगे। वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं स्क्वायर्स निकालने के, लेकिन मैं आपको एक ही आसान सा तरीका बताऊंगा, उसी से आप इजीली निकाल पाओगे। पहला देखते हैं, कोई भी एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं पहले मैं। मान लो हमें निकालना है ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर। ठीक है, तो देखो सबसे पहले जो हमारे पास यूनिट प्लेस पे संख्या है, इकाई का अंक जो है हमारा, पहले उसका स्क्वायर लिखेंगे यहाँ पे। तो छः का स्क्वायर क्या होता है भाई, छत्तीस, तो यहाँ छत्तीस लिख देंगे, थर्टी सिक्स। उसके बाद जो टेंथ प्लेस पे है, दहाई के अंक पे जो है उसका स्क्वायर लिखेंगे। दो का स्क्वायर कितना रहता है भाई, फोर, इतना हो गया। उसके बाद जो भी अंक आपको इस क्वेश्चन में दिख रहे हैं तीनों को क्या करेंगे आपस में मल्टीप्लाई, दो इंटू सिक्स इंटू टू, दो छिक बारह, बारह दूनी चौबीस, इतना हो गया। इतना करने के बाद एक स्टेप और करना है और आपका स्क्वायर आपके सामने। ये समझाने के लिए इतने स्टेप हैं, एक बार आप सीख जाओगे उसके बाद आपको ये सारे स्टेप लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप वर्बली दिमाग में ही आप सारी कैलकुलेशन कर लोगे। देखो आप इसमें जो यूनिट प्लेस पे उसको एज इट इज़ लिखेंगे, जो बच गया यहाँ पे तीन बच गया, ठीक है, इसको हासिल की तरह या जिसको कैरी फॉरवर्ड बोलते हैं इसमें ऐड करेंगे।
तो 24 में तीन ऐड करोगे कितना हो गया भाई? 27। अब तीन ऐड यहाँ किया है हमने तो क्या आया हमारे पास? 27। तो 27 का जो यूनिट प्लेस पे आया, इकाई का अंक जो आया उसको लिखेंगे एज इट इज़, जो बच गया उसको भाई आगे वाले में कैरी फॉरवर्ड देंगे और ऐड करेंगे। तो चार में दो ऐड करोगे कितना आ जाएगा? सिक्स। तो ये आ गया हमारे पास भाई 26 का स्क्वायर। एक दो एग्जाम्पल और करते हैं, आप सीख जाओगे सभी लोग। अगला है, मान लो मैं निकालना चाहूँ 37 का स्क्वायर, तो सेम सबसे पहले क्या करेंगे, यूनिट प्लेस वाले का, तो सेवन का स्क्वायर करा, कितना आया भाई? 49। ठीक है, मैं ये मान के चल रहा हूँ आपको भाई 10 तक के स्क्वायर तो सबको आते ही होंगे। ठीक है, जिसको नहीं आते भाई याद कर लेना, बहुत काम आने वाले हैं रीजनिंग और मैथ में। अगर आप कंपटीशन लेवल की तैयारी कर रहे हो तो आप कोई थोड़ी बहुत चीज़ें याद करनी पड़ेंगी। उसके बाद तीन का स्क्वायर लिखेंगे यहाँ, तीन का स्क्वायर क्या होता है भाई? नाइन। उसके बाद जो भी आपको अंक है आपके पास तीन सात और दो, तीनों को क्या करेंगे आपस में मल्टीप्लाई, सात ते इक्कीस दूनी बयालीस, ये आ गया हमारे पास। अब जो यहाँ पे यूनिट प्लेस पे है, अगला स्टेप क्या है भाई, उसको एज इट इज लिखेंगे। नौ का नौ लिख दिया, बच क्या गया भाई हमारे पास चार, तो चार को इसमें कैरी फॉरवर्ड देंगे, ऐड करेंगे, कितना आएगा भाई, प्लस फोर करेंगे फोर्टी सिक्स। इसका यूनिट प्लेस का एज इट इज लिख देंगे, जो बच गया उसको इसमें ऐड करेंगे, तो फोर को नाइन में ऐड करोगे कितना आएगा थर्टीन। आ गया भाई, ये आ गया थर्टी सेवन का स्क्वायर। ठीक है, अब एक ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो फोर्टी टू का, फोर्टी टू का स्क्वायर करना है मान लो, तो यहाँ पे पहले इसका स्क्वायर करोगे कितना आएगा भाई, टू का स्क्वायर फोर, लेकिन इसको फोर नहीं लिखना है, इसको लिखना है जीरो फोर। ठीक है, हमेशा ध्यान रखना, इसको दो अंक में ही हमने लिखना है, फोर ना लिख के क्या लिखा जीरो फोर। उसके बाद चार का स्क्वायर करा कितना आया भाई सिक्सटीन। इन सब की आपस में क्या करनी है multiplication, four into two into two, आठ दूनी सोलह। ठीक है, इसको थोड़ा नीचे लिख देता हूँ मैं, जीरो फोर। अब भाई इसका चार का चार ऐसे के ऐसे, जीरो को आगे ले जाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, छः उतार लो यहाँ से। ठीक है, फिर एक ही कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, कितना हो जाएगा सेवनटीन। बयालीस का कितना आ गया भाई सत्रह सौ चौंसठ। मैंने तीन एग्जाम्पल आपके सामने लिख दिए हैं, चलो एक और कर लेते हैं।
अब थोड़े बड़ी टर्म लेते हैं, मान लो 88 का Square निकालना है, ये 84, 83 का ले लो, उसमें वो भी हो जाएगा हमारा। <clears throat> 83 का Square में 3 का Square करा के कितना आया भाई, 09, 8 का करा कितना आया 64, तीनों का आपस में क्या करा मल्टीप्लाई, आठ तिया चौबीस दूने अड़तालीस, ठीक है। ये 9 लिखा, 0 को आगे भेजा, कोई फर्क नहीं पड़ा, 8 उतार लिया हमने ऐसे का ऐसा, 4 को कैरी फॉरवर्ड भेजा, कितना हो गया अड़सठ नवासी। होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, बहुत आसान तरीका है। अगर किसी को भाई समझ में ना आया हो तो वीडियो को एक बार रिवाइंड करके सीख लेना, आसान सा तरीका मेरे हिसाब से आ जाना चाहिए समझ। उसके बाद वन टू हंड्रेड की टेबल को कैसे निकाले विद इन ए सेकेंड्स। देखो अब थोड़ा सा एक बार बेसिक मैं आपको बताऊंगा, बेसिक Vedic Maths की ट्रिक है, उससे आप किसी भी टेबल को इजीली निकाल लोगे। ये आपके जो अगर कोई छोटे बच्चे स्कूल को स्कूल में पढ़ रहे हो उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल है, क्योंकि ज़्यादातर आप पहले तो स्कूलों में रट्टा लगवाते थे टेबल्स का, हमने तो खूब लगाए हैं। अब के मुझे नहीं लगता आपके बच्चों को ज़्यादा टेबल याद होती है, लेकिन उनको आप एक बेसिक कॉन्सेप्ट से सिखा सकते हो और आपके तो काम आनी ही है अगर जो लोग तैयारी कर रहे हैं। देखो मैं पहले एक एग्जांपल से समझा रहा हूँ। मान लो मैं करना चाहूँ पच्चीस का, 25 का पहाड़ा तो सभी को ऑलमोस्ट आता ही होगा, एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूँ। मान लो 25 पांजे करना हो मुझे, ठीक है। तो अब तक क्या करते थे हम, अब तक हम जो भी कैलकुलेशन करते हैं हमेशा राइट टू लेफ्ट करते हैं, लेकिन अब जो हम तरीका सीख रहे हैं उसमें हमने करना है भाई लेफ्ट टू राइट, ठीक है, लेफ्ट टू राइट कैलकुलेशन करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले देखो इस, इस अंक को अगर इसका स्थायी मान या प्लेस वैल्यू हम कहें तो क्या है भाई, ये यूनिट प्लेस है, या इकाई का अंक भी बोलते हैं इसे, इसका स्थानीय मान। तो स्थानीय मान क्या होगा इसका, 5, ठीक है, स्थानीय मान तो 5 है इसका, क्योंकि इकाई के अंक पे है, यूनिट प्लेस पे। लेकिन जो ये 2 है, ठीक है, ये जो 2 है इसका अगर स्थानीय मान हमसे पूछा जाए तो वो भाई 2 नहीं है, वो क्या है, 20 है। क्यों? क्योंकि ये टेंथ प्लेस पे है, ठीक है, दहाई के स्थान पर है, दहाई के स्थान पे हम इसको क्या बोलेंगे, ट्वेंटी ना कि टू। तो पहले हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, ठीक है, फिर करेंगे इसके साथ और दोनों को ऐड कर देंगे, वो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। या इसको आप पहले मैं बता दे रहा हूँ, फिर दूसरा तरीका भी बताऊंगा इसी में। देखो अब इसको पाँच को टू से नहीं भी किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ट्वेंटी से। तो पाँच को ट्वेंटी से करोगे कितना आएगा, हंड्रेड प्लस, फिर करो पाँच को पाँच से कितना आएगा, पच्चीस। तो जो रिजल्ट आया ऐड करने के बाद कितना आया, एक सौ पच्चीस, वो हमारा क्या आएगा भाई, आंसर। ठीक है, या एक तरीका और है कि आप इसको पाँच को दो से ही मल्टीप्लाई करो, लेकिन ध्यान रखना कि टेंथ प्लेस पे, इसलिए एक जीरो लिख देना अपने हिसाब से। ठीक है, आप टेंथ प्लेस की वजह से एक जीरो और लगानी है हर बार, तो भी आपका आंसर सेम ही आएगा। जैसे मान लो मैं निकालना चाहूँ थर्टी सेवन एट जा, ठीक है, ये मुझे मान लो निकालना हो तो भाई फिर से वही करेंगे, लेफ्ट टू राइट। नहीं, लेफ्ट टू राइट का ना वैदिक मैथ में भी सारा कैलकुलेशन लेफ्ट टू राइट ही होता है, तो ये ट्रिक वहीं से आई है। अब यहाँ मैंने बताया था कि ये इसका जो प्लेस वैल्यू है वो थ्री ना होके भाई क्या है, थर्टी है, क्योंकि ये कहाँ पे है, टेंथ प्लेस पे है। तो आप अगर थर्टी से करना चाहो तो बढ़िया है, और थर्टी से ना करके कोई कहे ना जी हमें तो कैलकुलेशन थोड़ी कम करनी है तो तीन से कर लो, लेकिन एक जीरो याद रखना लगानी है। थ्री एट जा कितना होता है, आठ तिया चौबीस, चौबीस ना लिख के क्या लिखोगे भाई, दो सौ चालीस। ठीक है, उसके बाद इसको इससे करो मल्टीप्लाई, एट सेवन जा या आठू सातू छप्पन। ठीक है भाई, हमने तो हिंदी में याद करे थे अपने टाइम में, अब आजकल आ गया एट सेवन जा वाला कॉन्सेप्ट। तो ये जो रिजल्ट आएगा ये हमारा आंसर है, कितना आएगा भाई, टू नाइन्टी सिक्स। बहुत आसान तरीका है, आप इजीली कर लोगे। हाँ एक चीज़ और, इसको करने से पहले भाई नौ तक के पहाड़े तो याद कर लेना। जैसे मैं अभी ये मल्टीप्लाई कर रहा तो कभी उसको कैलकुलेट करने लग जाओ, तो नौ तक के पहाड़े तो कर ही लेना कम से कम, उसके बाद ये तरीका आजमा लेना। थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे इसके ऊपर भी तो ये भी आप वर्बली कर लोगे। ठीक है, मैं बार बार इस पर गौर दे रहा हूँ क्योंकि ये टेंथ प्लेस की बात कर रहा हूँ, इसका ध्यान रखना, ये टेंथ प्लेस है, ढाई का अंक है, इसलिए जीरो ज़रूर लगानी। अगर एट थ्री जा भी करो तो जीरो लगा लेना। एक दो और कर रहा हूँ बस, उसके बाद फिर इसको ख़त्म करेंगे। ये हमारे रीजनिंग का लेक्चर टू रहेगा आज का, छोटी सी वीडियो है। उसके पीछे रीज़न ये है कि मैं थोड़ा सा ना आपकी पहले कैलकुलेशन और वो सब चीज़ें बिल्डअप करना चाह रहा हूँ, उसके बाद ही चैप्टर शुरू करेंगे हम रीजनिंग के। दिन का एक चैप्टर ख़त्म कर देंगे तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एक सवा महीने में हम पूरी रीजनिंग ख़त्म कर देंगे।
ठीक है, उसके बाद मान लो मेरे को करना हो एट्टी सेवन सिक्स क्या होता है भाई, तो अब एक क्वेश्चन और मैं मल्टीप्लाई करके देखा, फिर मन मन में हम कोशिश करेंगे करने की। अब पहले इसको एट सिक्स कितना होता है भाई, फोर्टी एट, और मैंने कहा ये टेंथ प्लेस पे है तो एक ज़ीरो अपनी तरफ से लगानी है, कितना हो गया भाई चार सौ अस्सी। उसके बाद सिक्स सेवन जा कितना होता है भाई फोर्टी टू, तो फोर्टी टू का फोर्टी टू, तो भाई चार सौ अस्सी में बयालीस तो जोड़ ही लोगे, कितना हो गया पाँच सौ बीस और दो पाँच सौ बाईस। ठीक है, इसके बाद अब एक, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं। मान लो हमें निकालना हो नाइन्टी थ्री एट जा। अब इसमें कोशिश करेंगे हम मन की मन में करने की। एट नाइन जा कितना होता है भाई, आठ निम कितना होता है सेवेंटी टू, और एक जीरो हमें लगाना है तो कितना होगा सात सौ बीस, और आठ तिया चौबीस, तो सात सौ बीस में चौबीस जोड़ोगे कितना हो गया सात सौ चवालीस। ठीक है, जिसको समझ में नहीं आया उसके लिए अब लिख दे रहा हूँ मैं। पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये टेंथ प्लेस पे है तो एक ज़ीरो ध्यान रखना, आठ निम बहत्तर, जीरो ज़रूर लगा लेना, आठ तिया चौबीस, तो भाई यहाँ से आया है ये सात सौ चवालीस। होप सबको समझ में आया होगा भाई। दो मैंने शॉर्ट ट्रिक्स बताए हैं, वन टू हंड्रेड की टेबल्स, वन टू हंड्रेड के स्क्वायर्स निकालना। उसके बाद एक चीज़ और बता देता हूँ बस, वैसे तो इससे सारे हो ही जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई और भी हो, मान लो किसी भी संख्या के लास्ट में पाँच हो और उसका आपको स्क्वायर निकालना हो, ठीक है, वो कोई भी हो सकता है, यूनिट प्लेस पे हमेशा क्या होना चाहिए, पाँच होना चाहिए। ठीक है, यूनिट प्लेस पे अगर पाँच रहेगा तो बहुत आसानी से हो जाएगा इसका स्क्वायर। कैसे, पहले पाँच का लिख दो एज इट इज, कितना होता है भाई पच्चीस। उसके बाद जो आगे टर्म लिखी हुई है टेंथ प्लेस पे, उससे नेक्स्ट टर्म के साथ उसका मल्टीप्लाई कर देना। इससे नेक्स्ट, चार से नेक्स्ट क्या है भाई, नेक्स्ट टर्म के साथ, नेक्स्ट टर्म में पाँच, दोनों के आपस में क्या कर देना मल्टीप्लाई। ठीक है, कितना आएगा बीस पच्चीस, ये आ गया सीधा सा आपका आंसर। छोटे सा, छोटे उस पर करके देख लो, मान लो पंद्रह का तो सबको आता ही होगा, नहीं आता तो भाई फिर से सीख लेना। पाँच पाँच पच्चीस और एक की दो से मल्टीप्लाई करोगे, नेक्स्ट टर्म क्या है दो, दोनों के आपस में मल्टीप्लाई दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो यूनिट प्लेस पे जब भी पाँच रहेगा तो ये कॉन्सेप्ट है। वैसे ये आया कहाँ से वो भी बता देता हूँ। देखो आया ये वहाँ से है, मान लो, हम्म, हाँ ये आया यहाँ से है। जैसे पैंतालीस का स्क्वायर हम ये लिखते हैं फोर्टी फाइव इंटू फोर्टी फाइव, इसी को फोर्टी फाइव का स्क्वायर बोलेंगे। तो आया यहाँ से है भाई ये, अगर इन दोनों का सम क्या हो टेन, ठीक है, और ये जो ये वाला नंबर है टेंथ प्लेस पे ये हो सेम, ठीक है, इन दोनों का सम और ये हो सेम, तब ये वाला लॉजिक लग जाता है, ठीक है। आया ये वहाँ से है, उस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अगर उस पर करनी हो तो कमेंट में लिख देना, वो भी बता दूंगा। वैसे आप ये ध्यान रखना बस ये और वन टू हंड्रेड का जो मैंने आपको तरीका बताया ये कमेंट में लिख देना, अगर हंड्रेड से ज़्यादा के स्क्वायर भी सीखना हो तो, वैसे ज़रूरी नहीं है वो, उस पर टाइम ख़राब नहीं करेंगे हम। अगली जो वीडियो रहेगी, इतनी वीडियो रहेगी, उस पर हम क्यूब स्क्वायर रूट और, अ, क्यूब रूट के बारे में सीखेंगे परफेक्ट वाले, फिर उससे आगे कोशिश करेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो इम्परफेक्ट वाले करने की। बाकी क्वेश्चन जो नॉर्मली एग्जाम में आते हैं वो परफेक्ट पे ही आते हैं। तो अगला जो वीडियो रहेगा हमारा वो रहेगा क्यूब रूट और स्क्वायर रूट के ऊपर। Thank you, आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं रीजनिंग का। Thank you.